मूवी की स्टार्टिंग सीन में हम बर्ड आइलैंड को देखते हैं जहां पे सब लोग काफी ज्यादा खुश थे और अब रेड भी वहां का हीरो बन चुका था और वहां पे हर जगह रेड के पोस्टर लगे हुए थे और स्कूल के अंदर भी बच्चों को यही पढ़ाया जाता है कि कैसे रेड बर्ड ने हमारे इस आइलैंड को बचाया था। लेकिन उसके बाद भी अभी भी बर्ड आइलैंड और पिग आइलैंड में छोटी मोटी लड़ाइयाँ होती रहती है और वो दोनों एक दूसरे पे कभी केकड़े तो कभी पानी फेंकते हैं। तभी अचानक से पिग आइलैंड पे एक बड़ा सा बर्फ का टुकड़ा के गिरता है जिसे बर्ड आइलैंड से नहीं बल्कि एक ईगल आइलैंड से भेजा गया था। उसके बाद रेड बम और चक बीच की सफाई कर रहे थे। तब उनके पास एक लेटर आता है जो कि पिग आइलैंड से आया था, जिसमें पिग्स का राजा लियोनार्ड ने लिखा था कि अब हमें एक दूसरे से लड़ाई बंद कर देनी चाहिए और पुरानी सारी बातें भूल के हमें एक दूसरे से दोस्ती कर लेनी चाहिए। लेकिन रेड को ये सारी बातें लियोनार्ड की एक चाल लगती है। तभी उनके पास बहुत सारे लेटर्स आते हैं और बर्ड आइलैंड के सारे बर्ड्स उस लेटर को पढ़ के काफी ज्यादा खुश हो जाते हैं। लेकिन ये बात सुनने के बाद रेड बिल्कुल भी खुश नहीं था, क्योंकि अगर बर्ड और पिग आइलैंड में लड़ाई बंद हो गई तो वहाँ पे रेड वहाँ का हीरो नहीं रहेगा, क्योंकि पिग आइलैंड से लड़ाई करने के बाद ही रेड वहाँ का हीरो बना था। लेकिन दूसरी तरफ चक और बॉम्ब भी इस बात से बहुत ज्यादा खुश थे कि अब हम दोनों के बीच में लड़ाई नहीं होगी। जिसके बाद चक और बॉम्ब मिलकर रेड को मस्ती करने के लिए अपने साथ ले जाते हैं। दूसरी तरफ हम छोटे बेबी बर्ड्स को देखते हैं जो आपस में पत्थर के साथ खेल रहे थे, लेकिन उन बेबी बर्ड्स में से एक बर्ड अंडा नहीं बोल पा रहा था, जिस वजह से दूसरा बर्ड अपने घर से तीन अंडे लेके आता है और वो लोग उस पत्थर को हटा के वहाँ पे अंडों को रख देते हैं। जिसके बाद खेलते खेलते वो अंडे पानी में बह जाते हैं और इन लोगों को उसके बारे में पता ही नहीं चलता। उसके बाद हम एक फीमेल ईगल को देखते हैं जिसका नाम जेटा होता है और वो ईगल आइलैंड की ओनर थी और वो अपने उस आइलैंड पर अपनी बेटी डेबी के साथ रहती थी। लेकिन उस आइलैंड पे सारी चीजें जमी हुई थी और ये देखने के बाद जेटा काफी ज्यादा वहाँ पे इरिटेट हो जाती है और इस प्रॉब्लम से बाहर निकलने के लिए वो बर्ड आइलैंड और पिगी आइलैंड पे कब्जा करना चाहती थी। जिसके बाद जेटा अपनी बेटी को हमला करने के लिए बोलती है, लेकिन उनका इंजीनियर भी जम गया था। उसके बाद हम दूसरी तरफ चक और बॉम्ब को देखते हैं जो रेड को अपने साथ लेके एक डेटिंग प्लेस पे गए थे, जहां बॉम्ब और चक डेटिंग के लिए वहां पे बिजी हो जाते हैं, लेकिन रेड अभी भी अकेला वहां पे बैठा हुआ था। तब वहां पे अचानक से एक फीमेल बर्ड आके रेड को अपने साथ डांस करने के लिए बोलती है, लेकिन रेड उसे साफ मना कर देता है। तब एक सिल्वर नाम की बर्ड आके रेड के पास बैठ जाती है और वो उससे खूब सारी बातें करने लगती है, लेकिन रेड काफी ज्यादा टेंशन में था, इस वजह से वो उसे इग्नोर करके वहां से चला जाता है और घर आने के बाद वो लेटकर पॉपकॉर्न खाने लगता है। तभी उसके गेट को कोई नॉक करता है और चेक करने पर उसे पता चलता है कि वो लियोनार्ड है, जिसे देख के रेड काफी ज्यादा डर जाता है। जिस पर रेड लियोनार्ड से कहता है कि अब तो हमारी लड़ाई भी खत्म हो चुकी है और बातों ही बातों में रेड उसे बांध देता है। जिसके बाद पूछे जाने पे लियोनार्ड रेड को बताता है कि यहाँ हम दोनों के आइलैंड के अलावा भी एक तीसरा आइलैंड है जिसे ईगल आइलैंड के नाम से जाना जाता है और वहाँ की ओनर जेटा नाम की एक ईगल है जो हम दोनों के आइलैंड को खत्म करना चाहती है।
जिस पर रेड लियोनार्ड से कहता है कि मैं तुम्हारी बातों पे यकीन क्यों करूं। तब लियोनार्ड उसे उस बर्फ के गोले के बारे में बताता है, जिससे रेड को याद आता है कि उसने भी उस बर्फ के गोले को आते हुए देखा था। तब लियोनार्ड वहाँ पे कुछ पिक्स को बुलाता है और वहाँ पे पिक्स आने के बाद रेड को कुछ फोटोज दिखाते हैं, जिसपे लियोनार्ड उसे कहता है कि अगर हमें इस चीजों से छुटकारा चाहिए तो हमें आपस में मिलके काम करना होगा। और इस बात के लिए रेड भी उसकी बात मान लेता है। जिसके बाद रेड लियोनार्ड को चक और बॉम्ब से मिलवाता है और वो उसकी खासियत भी बता देता है। जिसके बाद ये लोग साथ में माइटी ईगल के पास जाते हैं और वो माइटी ईगल को फोटो दिखा के बोलते हैं कि हमें ईगल आइलैंड पे जाना है। ईगल आइलैंड का नाम सुनते ही ईगल काफी ज्यादा डर जाता है और वो वहाँ से चला जाता है। अब इन्हें एक इंजीनियर की जरूरत थी, जिसपे चक इन्हें अपनी बहन सिल्वर के बारे में बताता है, जो कि इंजीनियरिंग कॉलेज में कॉलेज टॉपर थी। जिसके बाद ये सब लोग सिल्वर के पास जाते हैं, जहां वो अपने स्टूडेंट को एक खास धागे के बारे में बता रही थी और वो धागा लगभग अठारह किलो तक के वजन को आराम से उठा सकता था। जिसके बाद ये सब लोग सिल्वर से मिलते हैं और सिल्वर को देखते के साथ ही रेड उसे पहचान लेता है, क्योंकि उस डेटिंग नाइट वाले दिन रेड उससे पहले भी मिल चुका था। जिसे देखने के बाद रेड को काफी ज्यादा गुस्सा आ जाता है और वो सब लोगों से कहता है कि सिल्वर हमारी टीम के लिए सही नहीं है। ये सुनने के बाद सिल्वर लियोनार्ड को मस्का लगाने लगती है और लियोनार्ड उसे अपनी टीम में शामिल कर लेता है। दूसरी तरफ हम उन बेबी बर्ड्स को भी देख पाते हैं जो अंडों को वापस लाने के चक्कर में बीच समंदर में पहुंच गए थे। किसी तरह वो अंडों को पकड़ लेते हैं, लेकिन वेल मछली के पानी के प्रेशर की वजह से वो सारे अंडे बादलों पर चले जाते हैं। इधर सारे बर्ड्स और लियोनार्ड माइटी ईगल के पास जाके डिस्कशन करते हैं, जहां लियोनार्ड सबको ईगल आइलैंड के बारे में गाइड कर रहा था। तब वहां पर रेड पहुंच के सबको जेटा ईगल की फोटो दिखाता है, जिसे देखने के बाद ईगल काफी ज्यादा डर जाता है, जिसे देखने के बाद सबको उस पर शक हो जाता है कि शायद ये जेटा को पहले से जानता है। उसके बाद रेड सबको जेटा के वेपन्स के बारे में बताता है और सिल्वर उससे पूछती है कि हम उस वेपन्स को डिस्ट्रॉय कैसे करेंगे, जिसका जवाब रेड के पास नहीं था। ये लोग आपस में डिस्कस कर ही रहे थे, तभी इन्हें एक अचानक से आवाज सुनाई देती है और चेक करने पे इन्हें पता चलता है कि एक बड़ा सा बर्फ का गोला इन्हीं के तरफ आ रहा है। जान बचाने के लिए किसी तरीके से ये लोग सब वहाँ से भागते हैं, लेकिन माइटी ईगल इन सबको बचा लेता है। लेकिन इन सब चीजों के चक्कर में उसका पूरा घर टूट जाता है। ये देखने के बाद वो काफी ज्यादा उदास हो जाता है और एक पत्थर में टकराने की वजह से सब लोग नीचे गिरने लगते हैं और जान बचाने के चक्कर में ये सब लोग मैप को पैरासूट के तरीके से पकड़ लेते हैं, लेकिन वो मैप अचानक से फटने लगता है और सिल्वर उस धागे की मदद से उस मैप को सिल देती है और उन सबकी जान बचा लेती है। ये सब कुछ देखने के बाद वहाँ के बर्ड्स काफी ज्यादा डर चुके थे और इधर जेटा को भी काफी ज्यादा गुस्सा आ रहा था कि इतना कुछ करने के बाद भी सारे बर्ड्स उस आइलैंड को खाली नहीं कर रहे, जिस पर जेटा अपने इंजीनियर से आग के गोले बनाने के लिए बोलती है। इधर हम रेड को भी देख पाते हैं जो ईगल आइलैंड पे जाने के लिए अपनी सेना को तैयार कर रहा था और वहाँ के सारे बर्ड्स को भी रेड पे पूरा भरोसा था। जिसके बाद ये लोग पिग की समरी लेके वहाँ से निकल जाते हैं और समरी के अंदर लियोनार्ड सबको अपने गैजेट्स के बारे में बताता है, जिसकी मदद से वो लोग हाइड हो सकते थे।
इधर हम फिर से उन बेबी बर्ड्स को देख पाते हैं जो किसी तरीके से उन अंडों को उठा लेते हैं, लेकिन ऊपर से नीचे गिरते समय वो अंडे उनसे पहले नीचे गिर जाते हैं, जिसके बाद ये तीनों एक स्नेक के ऊपर तीन अंडों को देखते हैं। इधर हम जेटा के इंजीनियर को भी देख पाते हैं जिसने आग के गोले वाली मशीन को बना लिया था, लेकिन टेस्ट करने पे वो मशीन फेल हो जाता है, जिसपे जेटा अपने इंजीनियर से पूछती है कि आखिर इस मशीन को क्या हुआ है। तब उसका इंजीनियर उसे बताता है कि मुझे इस मशीन को ठीक से बनाने के लिए थोड़ा टाइम चाहिए, जिसपे जेटा उसे कहती कि मेरे पास इंतजार करने का बिल्कुल भी समय नहीं है। दूसरी तरफ हम इन सब लोगों को देख पाते हैं जो ईगल आइलैंड तक पहुंच चुके थे, लेकिन वहां पे माइटी ईगल बाहर आने से भी बहुत ज्यादा डर रहा था। तब ईगल से पूछे जाने पे ईगल अपनी सारी सच्चाई बताता है और वो उनसे कहता है कि जेटा मेरी एक्स है। काफी समय की बात है जब हम दोनों कॉलेज में एक साथ पढ़ा करते थे और एक दिन हम दोनों की टकराने से मुलाकात हुई और हम दोनों को एक दूसरे से सच्चा वाला प्यार हो गया, जिसके बाद हम दोनों ने साथ में काफी ज्यादा टाइम स्पेंड किया और साथ में जीने मरने की कस्में भी खाई थी। लेकिन लास्ट में वो दिन आता है जब हम दोनों को शादी करनी थी, लेकिन शादी करने से पहले ही मैं वहाँ से भाग गया था और वहाँ पे जेटा मेरा इंतजार करती रही और ईगल अपने आप को कायर बोल के वहाँ से भाग जाता है। इधर हम दोबारा से उन बेबी बर्ड्स को देख पाते हैं जो अपने अंडों को वापस लेने के लिए उस स्नेक को मार देते हैं। इधर ये लोग ईगल आइलैंड पे देखते हैं कि सिक्योरिटी बहुत ज्यादा टाइट है, जिस वजह से ये सब लोग ईगल वाला गेटअप रेड को दिखाते हैं। ये देखने के बाद रेड काफी ज्यादा गुस्सा हो जाता है क्योंकि उन लोगों ने रेड को गेटअप वाला प्लान नहीं बताया था और रेड वहाँ पे अकेले ही ऊपर चढ़ने लगता है और उसके पीछे पीछे सिल्वर भी उसके पास जाती है। इधर ये लोग ईगल के गेटअप को पहन के उस ऑफिस के अंदर चले जाते हैं, लेकिन किसी को उन पे शक भी नहीं होता। इधर रेड भी जेटा के वेपन तक पहुंच चुका था और वो उसके सहारे अंदर जाने के लिए कूद जाता है, जिस वजह से सिल्वर को ना चाहते हुए भी रेड के पीछे आना पड़ता है, जहां रेड ओवर एक्साइटमेंट के चक्कर में वेपन की वायर समझ के ओवन की वायर काट देता है, जिस वजह से वहां पर रेड और सिल्वर को पकड़ लिया जाता है। इधर ये सब लोग उस सीक्रेट डोर को खोलने की कोशिश करते हैं, लेकिन उस डोर में पासवर्ड लॉक लगा हुआ था, जिसके बाद इन लोगों को वहाँ पे कुछ आवाजें सुनाई देती है और ये लोग वहीं पे छुप जाते हैं। तब ये लोग देखते हैं कि वहाँ के गार्ड के पास एक की पास है जिसकी मदद से वहाँ के डोर को ओपन किया जा सकता है, जिसके बाद ये लोग उस गार्ड का पीछा करते करते बाथरूम में चले जाते हैं और उसे वहाँ पे मार के उससे वो की पास ले लेते हैं। इधर हम उस बेबी बर्ड्स को भी देख पाते हैं जो अपने बर्ड आइलैंड पे पहुंचने की जगह गलती से पिगी आइलैंड पे पहुंच जाते हैं। तब वहाँ के पिग्स बर्ड से कहते हैं कि हम तुम्हारे अपने आइलैंड तक पहुंचने में तुम्हारी मदद करेंगे। इधर ये सारे लोग उस की पास की मदद से उस डोर को ओपन करके अंदर जाके डांस करने लगते हैं और इन्हें देखने के बाद वहाँ के सारे गार्ड्स भी डांस करने लगते हैं। तब वहाँ पे हम डेबी नाम के एक ईगल को देखते हैं जिसने रेड और सिल्वर को पकड़ रखा था और वो उन दोनों को फ्रीज करने का ऑर्डर देते हैं। ये देखने के बाद चक को बहुत ज्यादा गुस्सा आता है और वो वहाँ पे अपने पैर पटकने लगता है, जिस वजह से उसका कॉस्ट्यूम वहीं पे खुल जाता है। वो सारे गार्ड उसे देखने ही वाले थे, लेकिन किसी तरीके से वो लोग गेट से पीछे चले जाते हैं। इधर हम रेड और सिल्वर को भी देख पाते हैं जिसे जेटा ने पकड़ रखा था और जेटा उन दोनों के सामने पिगी और बर्ड आइलैंड पे हमला कर देती है।
ये सब कुछ देखने के बाद रेड और सिल्वर को काफी ज्यादा बुरा लगता है, जिसके बाद जेटा रेड को जाके अपना सारा प्लान बताती है और वो उससे कहती है कि मैं वहाँ पे अपना पार्क बनाऊंगी और वहीं पे मैं अपना एक शानदार सा घर भी बनाऊंगी। जिस पे रेड उससे कहता है कि तुम्हारे इस हमले की वजह से वहाँ पे बहुत सारे मासूम बर्ड्स की जान जाएगी। तब जेटा उनसे कहती है कि मैंने तुम्हें पहले भी बहुत सारी वार्निंग दी थी, लेकिन पता नहीं क्यों तुम लोग वहाँ से हटने का नाम ही नहीं ले रहे थे। लेकिन वहाँ पे रेड को अपनी गलती रियलाइज होती है कि वहाँ पे बर्ड्स ने उस जगह को इसलिए खाली नहीं किया क्योंकि उन सबको रेड पे भरोसा था। उसके बाद किसी तरीके से सिल्वर खुद को छुड़ा लेती है और वो रेड को भी वहाँ से बाहर निकाल लेती है। लेकिन जल्दबाजी के चक्कर में जेटा भी अपनी मिसाइल को वहाँ पे लॉन्च कर चुकी थी और उसने दस मिनट का टाइम भी सेट कर दिया था। जिसके बाद ये सब लोग आपस में मिल जाते हैं और ये सब लोग वहीं पे खड़े खड़े प्लान बनाते हैं और इन सबको वहाँ पे सिल्वर गाइड करती है, जहाँ सबसे पहले बॉम्ब को गार्ड को डिस्ट्रैक्ट करने का काम मिलता है और चक वहाँ पे सारे सी सी टी वी कैमरा को बंद करेगा और उसके बाद सिल्वर और रेड उस वेपन के अंदर चले जाएंगे और पिक्स को वहाँ पे लीवर खींचना था, जिस वजह से ये लोग सीधा वेपन पे जाके गिर जाएं और वो बम वहाँ पे डिस्ट्रॉय हो जाएगा। और इसके बाद ये सारे लोग मोटिवेट होके अपने अपने काम में लग जाते हैं, जिसके बाद बम सब गार्ड्स के पास पहुंच जाता है और उन सब लोगों को वो पार्टी में बिजी कर लेता है। और इधर चक भी सारे कैमरे पे स्टिकर लगा देता है, जिसके बाद पता चलने पे जेटा सब लोगों को रेड और सिल्वर को ढूंढने का ऑर्डर दे देती है। लेकिन रेड और सिल्वर एक बर्फ की गोली के अंदर जाके उसे वेपन में गिराने का काम कर रहे थे, जिसके बाद भागते हुए सिल्वर पिक से वो लीवर खींचने का बोलती है, लेकिन लीवर जाम होने की वजह से वो लीवर वहाँ पे टूट जाता है। जिसके बाद जंप के लिए लियोनार्ड वहाँ पे अपना गैजेट लग देता है, लेकिन उस गैजेट का कोई फायदा नहीं होता। जिसके बाद वहाँ के सारे गार्ड रेड और सिल्वर को पकड़ लेते हैं। जिसके बाद वहाँ पे अचानक से माइटी ईगल आ जाता है और वो जेटा से माफी मांगने लगता है, जिसपे जेटा उससे कहती है कि अब मैं तुम्हें माफ नहीं कर सकती और मैं इससे पहले ही तुम्हें भूल चुकी हूँ और अब मैंने पिग और बर्ड आइलैंड के लिए कुछ आइडिया सोचे हैं जो मैं करके रहूंगी। जिसके बाद जेटा और ईगल आपस में बात कर ही रहे थे और रेड को वहाँ पे आइडिया आता है कि वो लोग सिल्वर के उस धागे से उस वेपन को बांध सकते हैं। तब रेड चुपचाप चक को ऐसा करने के लिए बोलता है और वो बहुत अच्छी तरीके से वो काम कर भी लेता है। तब जेटा ईगल से कहती है कि मैं ये सब कुछ अपनी बेटी की बेहतरीन लाइफ के लिए कर रही हूँ, जिसे तुमने कभी अपनी बेटी माना ही नहीं। ये सुनने के बाद सब लोग काफी ज्यादा चौंक जाते हैं और जेटा वहाँ पे मिसाइल को लॉन्च कर देती है, जिसके बाद वो धागे की वजह से वो सारे वेपन्स के गोले रुक जाते हैं, जिससे रेड और चक को लगता है कि इस धागे की मदद से वो लोग यहाँ पे बच गए हैं। लेकिन वो धागा ज्यादा देर तक उनकी मिसाइल को नहीं रोक पाता। लेकिन उस धागे के टूटने से पहले वो सारे बेबी बर्ड्स वहाँ पे आ जाते हैं और वो सब एक दूसरे का हाथ पकड़ के उस धागे को पकड़ लेते हैं, जिस वजह से वो सारे बम के गोले वहीं पे ब्लास्ट होने लगते हैं और सब लोग अपनी जान बचा के वहाँ से भागने लगते हैं। जिसके बाद जेटा का पूरा घर वहाँ पे टूट जाता है। जिसके बाद जेटा अपनी बेटी को वहाँ पे ढूंढने लगती है और उसे सामने अपनी बेटी का एक स्केल दिखता है, जिसे देखने के बाद जेटा को लगता है कि शायद मेरी बेटी इसके नीचे दब के मर चुकी है और वो काफी ज्यादा रोने लगती है। लेकिन तभी वहाँ से माइटी ईगल निकलता है और जेटा देखती है कि उसने डेबी को बचा लिया है। जिसके बाद माइटी जेटा से कहता है कि मैं अभी भी तुमसे बहुत ज्यादा प्यार करता हूँ और मैं उस टाइम पे तुम्हें छोड़ के इसलिए भागा था क्योंकि मैं उस टाइम पे खुद को तुम्हारे लायक नहीं समझता था।
और अब मैं अपनी बेटी और अपनी वाइफ के साथ रहना चाहता हूँ। जिसके बाद माइटी उसे अपना एक स्टिकर दिखाता है जिसमें उसने जेटा की टैटू बना रखी थी। ये देखने के बाद जेटा भी समझ जाती है कि माइटी सचमुच मुझसे अभी भी प्यार करता है। जिसके बाद ये दोनों एक दूसरे को एक्सेप्ट कर लेते हैं और उसके बाद इन दोनों की शादी हो जाती है। जिसके बाद पिग और बर्ड आइलैंड का खतरा भी खत्म हो जाता है। जिसके बाद बर्ड आइलैंड पे पहुंचने के बाद पिग्स और बर्ड बहुत ज्यादा खुश होते हैं। वहाँ सब रेड की तारीफें कर रहे थे, लेकिन रेड कहता है कि अगर सिल्वर हमारे साथ नहीं होती तो शायद हम इस जंग को नहीं जीतते और इस बार का सारा क्रेडिट सिल्वर को जाता है। जिसके बाद सब लोग मिलके रेड को एक सरप्राइज दिखाते हैं जिसमें रेड के साथ उसके पूरे टीम का स्टैचू बना हुआ था। जिसके बाद रेड और सिल्वर के बीच में बहुत अच्छी दोस्ती हो जाती है। लास्ट में हम उन बच्चों को भी देख पाते हैं जो उन अंडों को फूटते हुए देख रहे थे, लेकिन तभी उन अंडों में से बर्ड की जगह सांप के बच्चे निकलते हैं, जिसे देखने से इन्हें पता चलता है कि ये लोग गलती से कोई गलत अंडा उठा के ले आए हैं। जिसके बाद वो स्नेक भी इनके पास वहाँ पे पहुंच जाता है और वो वहाँ से अपने स्नेक बच्चों को लेके इनको बर्ड वाले बच्चे दे देता है। जिसके बाद वो छोटे बेबी बर्ड्स फिर से पानी के अंदर चले जाते हैं और ये मूवी यहाँ पे खत्म हो जाती है।